हाई फ्रेंग्स इस देबसिश एन्ड वैलकम तो माई एन्ड यूट्यूब चैनल ट्रेडर देबसिश तो आज हम आपको एक ठों इंडिकेटर जिफ्ट करने वाद हैं, ठीक है? ऐह यह वीडियो यह वीडियो आप मतलब यह इंडिकेटर के बारे में वीडियो को फैसे नहीं मिलेगा तो सब बोलते हैं कि मोविंग बारेज है और यहð वी ईस यह क्या है यह सब जादा लोगों के पास नहीं है, मार्केट में सही से काम करता है, इस पे बाई और सेल भी दे देता है, ठीक है, आप देखिए, तो हम ये इंडिगेडर आपके साथ अभी शेयर कर रहे हैं, ठीक है, आपको सिंपिली जाना है, आपको सिंपिली एफेक्स पे जाना है, और दबा देना महतना है और दबादेना हैं आपको यह तीबोट दिख्ञा है आपको यू टी बोट यह यू टीबोट ना यह यू टी बोट एलोट यह वाला दबादेना है हो cum तो आपको मिल जाएगा ठीक है तो हम सिधा निफ्टी के चार्ट हम सिधा निफ्टी के चार्ट पे आ गए ठीक है आज का मर्केट यहाँ पे चल रहा है छोड़िए अब यह हम यह आपको दिखा रहे है देखिए यूटी बॉट अब जब लगा दिये है ठीक है देखिए यह पाच मिनिट का टाइम फ्रेम में यूज करना पाच मिनिट या पंदरा मि मिनिट में यूज करना जरा आप देख लीजिए ठीक है आप जरा देख लीजिए सही से कि कि बाई बाई का सिगनल बाई का सिगनल कहां पर दे रहा है यहां पर ठीक है बाई का सिगनल दिया रोकेट सिल का सिगनल दिया रोकेट फिर बाई का सिगनल दिया देखिए ठीक है यहें देखिये, Cell का Signal दीया. Rocket, ठीक है? तो, ऐसा होता है काम. यह देखिये, पीछे भी देखिये. दिखाएंगे, भोला हैं हम सिखाएंगे, आपको. इतना कर रहे हैं आप, Support. Buy के D-Pro Onun Signal दिया, गया. अच्छा, Cell का Signal दिया, थोरा सा, Stop Loss खाया है. फिर बाई का सिगनल दिया गया है ठीक है ये देखिए सेल का सिगनल देखे है ये देखिए सेल का सिगनल ठीक है ये देखिए बाई का सिगनल मिला है तो इसमें क्या है इसमें आप बड़ा बड़ा मूग को कैप्चर कर सकते है ठीक है बड़ा बड़ा जो मूग होगा आप कै आपको सिंपली बाइक कर लेना है यह देखिए बाइब वोला रोकेट यह देखिए सेल बोला रोकेट ठीक है पिज बिज में सेल होगा कोई भी इंटीगेटर कोई भी इंटीगेटर मतलब 100% कॉन्फरम नहीं और कोई भी अगर आपको बोलेगा कि कोई भी बंदा आपको सामने आके बोल देगा कि ये मेरा एकड़म 100% काउ करता है विश्वस कर ये ठुश्ट मत करना चंगल में मत फसने का है जो है हम सामने आपको दिखा दे रहे है इसल सब का जाता है इसल इसल क्या है आपको पहले यह मनना पड़ेगा इसल क्या है ठीक है इसल क्या होता है इसल का मतलब होता है stop loss ठीक है अगर मान के चलिए आप यहां से उपर का दिशा में एक ट्रेड ले रहे है ठीक है वो अगर गलती से नीचे की दिशा में आने लगे तो आप कितना तक loss सह सकते हो उसको कहते है एसल आने में तो आने में तो यह एक सो का एक सो का चीज दो सो भी जा सकता है लेकिन आप एक सो का चीज क्या जीरो होने तक का वेट करोगे नहीं करोगे तो अच्छा ट्रेड नहीं करता है तो आपको यह देखना है कि हम यहां पर कितना का एसल लगाएंगे मान के चलिए नाइंटी हो गया एक टी एक टी आ जाएगा तो हम यही लॉस बुक करके बैठाओगे तो मार्केट आपका पूरा पैसा खा जाएगा दो दिन देगा दो दिन देगा और तीन दिन के बाद मतलब लेना स्टार्ट कर लेगा तो एसल देना बहुत ज़रुड़ी है सिस्टेम पे एसल रखिये ठीक है बढ़िया से काम कीजिए ठीक है और हां मेरा देख रहे है कि आप लोग मेरे को फॉलो कर रहे हो मेरे को वीडियो देख रहे हो और हां अच्छा अच्छा कॉमेंट भी कर रहे हो और एक बात कि मेरे को आसिरवात करो कि ऐसे में मतलब हम आपको सिखाते रहे आप भी सिखते रहो यह है विन-विन सिचुएशन ठीक है य और आपसे मेरे को क्या मिल रहा है आपसे मेरे को प्यार मिल रहा है support मिल रहा है तो हुआ ना win-win situation आप भी जीते हम भी जीते ठीक है आपके अलावा हम हर वक्त यह बात गोल के हैं आपके अलावा हम जीरो है आपके लिए हिंदी का वीडियो लाए ये ओल ओवर इंडिया देख सके ठीक है तो मेरे वीडियो को सपोर्ट करते रहना ठीक है ऐसा ही सपोर्ट करते रहना हाँ और हाँ एक बात अगर दिल से स्टॉक मार्केट की तैयारी कर रहे हो तो ये एसल के बारे में भूलना मत कितना आएगा वो बाद में कितना जाएगा वो जो आएगा वो वर्चुएल है और जो जाएगा वो कि वो रियल है ठीक है जो आएगा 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 आपको सोचना है कि रियल में आपका परिसा कितना जाने वाला है ट्रेट के पहले ठी यहाँ पर आपको दिखा दिया है, वो settings सब कुछ, ठीक है, फिर से देख लीजिए सब कुछ, कोई मेरा दिक्कत नहीं हम आपको दिखाने में यहाँ पर sell का option मिला था, आप अगर sell की है होते देखिये इतना टक्रेली, ठीक है, यहाँ पर buy का option मिला है यह को इंडिकेटर है और कोई भी इंडिकेटर नहीं है एक फेसे में पंटेकर बनाने में वीडियो देखके decision मत लीजिए मेरा वीडियो से आप knowledge में लीजिए लेकिन आप कोई decision लेने के पहले आप अपना financial advisor से जरा पूछ लीजिए कि ये करना ठीक है या नहीं करना ठीक है ठीक है हम हम कोई से भी registered आदमी नहीं है ठीक है तो thank you once again bye bye take care